हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको मालूम है कि IPL 2024 के मैचों से पहले, हर मैच से पहले हम उस मैच के रिकॉर्ड्स को आपके बीच लाते हैं ताकि आप जब एक Fantasy Playing 11 बनाने बैठे तो आप परफेक्ट Fantasy Playing 11 बना सके और अच्छा मुनाफा कमा सके। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज के इस video में हम आपको बताएंगे IPL 2024 के पैंतीसवें मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाएगा delhi capitals और sunrisers hyderabad के बीच में। बता दें कि delhi capitals के होम ग्राउंड में यह मुकाबला होने वाला है। चूंकि अभी तक delhi capitals का होम ग्राउंड विशाखापट्टनम स्टेडियम था, लेकिन इस मुकाबले से दिल्ली का अपना पुराना होम ग्राउंड, दिल्ली का होम ग्राउंड अरुण जेटली स्टेडियम होगा। इस स्टेडियम में IPL 2024 का पहला मुकाबला खेला जा रहा है। ऐसे में आप ये गेस करना कि स्टेडियम और पिच कैसे कैसे बिहेव करेगी, ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप स्टेडियम को देखें तो ये बैटिंग फ्रेंडली है और वही होने वाला है, यानी कि इस स्टेडियम पर आप बड़े रन्स बनते हुए देख सकते हैं। तब आप जब टीम बनाएं तो खिलाड़ियों को, बैट्समैन को ज्यादा चुने। वहीं दूसरी ओर अगर delhi capitals के पिछले मुकाबले की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि वह gujarat titans से जीत के आ रही है। delhi capitals ने पहले गेंदबाजी करते हुए gujarat titans को अपने पिछले मुकाबले में नवासी रन के स्कोर पर रोका था और उसे महज नौ ओवर में चेज कर लिया था। वहीं sunrisers hyderabad जो कि इस, अ, सीजन काफी शानदार दिख रही है, इसी सीजन आरसीबी का सबसे हाईएस्ट रन स्कोर ब्रेक किया था और उसे तोड़ा था और अपने पिछले मैच में अपने ही पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया हाईएस्ट रन का। ऐसे में hyderabad की टीम के पास काफी हौसला है। वहीं दूसरी ओर delhi capitals जो कि अपना पिछला मुकाबला शानदार तरीके से जीती है, ऐसे में इस टीम के पास भी हौसले की कमी नहीं है। खैर, देखना दिलचस्प होगा कि क्या मुकाबला रंग लाता है, लेकिन इससे पहले हम जान लेते हैं रिकॉर्ड्स के बारे में और सबसे पहले जानते हैं कि अ, इस स्टेडियम के क्या रिकॉर्ड्स रहे हैं अब तक आईपीएल के इतिहास में। हम आपको बता दें कि आईपीएल के इतिहास में अब तक इस स्टेडियम में पचासी मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करते हुए अड़तीस मुकाबले जीते गए, वहीं बैटिंग सेकंड करते हुए छियालीस मुकाबले। इसके अलावा हाईएस्ट टोटल इस स्टेडियम में दो सौ इकतीस रन का रहा है, जो कि delhi capitals ने ही बनाया था पंजाब के खिलाफ। लोवेस्ट टोटल भी delhi capitals के नाम है इस स्टेडियम में, जो कि तिरासी रन का है चेन्नई के खिलाफ। हाईएस्ट चेज जो है इस स्टेडियम में मुंबई द्वारा किया गया है सीएसके के खिलाफ, जो कि दो सौ उन्नीस रन चेज किया गया है। लोवेस्ट डिफेंड जो है सो एक सौ तैंतालीस रन किया गया है, पंजाब ने किया था आठ विकेट खो करके दिल्ली के खिलाफ। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर निकल के आता है एक सौ सड़सठ रन का और एवरेज सेकेंड इनिंग स्कोर एक सौ बावन रन का। तो ये रही पिच की रिपोर्ट के बारे में। इससे पहले कि हम जाने दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स और रिसेंट मैचों के प्रदर्शन के बारे में, इससे पहले जान लेते हैं दोनों टीमों की एक प्रोबेबल playing 11 के बारे में। शुरुआत दिल्ली से करते हैं। दिल्ली के कप्तान और विकेट कीपर ऋषभ पंत हो सकते हैं, पृथ्वी शॉ, अभिषेक पोरेल खेल सकते हैं, सुमित कुमार, जैक फ्रेशर जो कि पिछले मुकाबले और इससे पिछले मुकाबले में अच्छे लय में दिखे, ट्रिस्टन स्टब्स ये भी अच्छे खिलाड़ी अभी तक रहे हैं, शाई होप, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव विकेट निकालने की एबिलिटी है, विकेट निकालते हुए नजर आते हैं, मुकेश कुमार जिन्होंने अपने पिछले मुकाबले में शानदार प्रदर्शन किया था, ईशांत शर्मा लगातार विकेट झटक रहे हैं। इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आप खलील अहमद को देख सकते हैं। खलील अहमद अभी तक इस टीम के लिए सबसे ज्यादा विकेट चटकाने वाले खिलाड़ी रहे हैं। पिछले मुकाबले में भले ही एक विकेट मिला था, लेकिन अच्छी इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी की थी। इसके अलावा hyderabad की playing 11 में आपको दिख सकते हैं pat cummins, ट्रेविस हेड जो कि अभी तक इस टीम के लिए अच्छे रहे हैं, गॉडफादर रहे हैं, Abhishek Sharma, wicket keeper Heinrich Klaasen जो कंसिस्टेंसी के साथ रन बनाते आ रहे हैं, एडन मार्करम, अब्दुल समद, इस खिलाड़ी ने आईपीएल के सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर बनाने में काफ़ी योगदान दिया था। दस गेंदों में अड़तीस रन की पारी खेली थी, काफ़ी शानदार पारी रही थी। शहबाज अहमद को देख सकते हैं, के नीतीश रेड्डी, वहीं भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे, इस खिलाड़ी ने पिछले मुकाबले में अच्छे विकेट चटकाए थे, जयदेव उनादकट आपके हो सकते हैं। उसके बाद इंपैक्ट प्लेयर में आप देख सकते हैं या उम्मीद कर सकते हैं टी नटराजन को। तो ये रही दोनों टीमों की एक प्रोबेबल playing 11 के बारे में। हम आपको जब टीमों के प्रोबेबल playing 11 के बारे में बताते हैं तो कुछ की प्लेयर्स जो कि अच्छे प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं उनके बारे में हम आपको इंडिकेट उसी के दौरान करते हैं ताकि आप जब टीम बनाएं तो आप उन खिलाड़ियों को कंसिडर कर सकें। आगे हम आपको बताएंगे दोनों टीमों के रिसेंट मैचों के प्रदर्शन के बारे में, लेकिन इससे पहले हम दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में जान लेते हैं। हम आपको बता दें कि आईपीएल के इतिहास में दोनों टीमों ने एक दूसरे के खिलाफ अब तक तेईस मुकाबले खेले हैं। वहीं बता दें कि जीत मिली है डीसी को, यानी कि दिल्ली को ग्यारह बार और hyderabad को बारह बार। ऐसा कोई मैच नहीं रहा जो कि बेनतीजा रहा। वहीं बैटिंग फर्स्ट करते हुए दिल्ली ने छह मुकाबले जीते हैं और बैटिंग फर्स्ट करते हुए hyderabad ने भी छह मुकाबले जीते हैं। हाईएस्ट टोटल डीसी का hyderabad के खिलाफ दो सौ सात रन का रहा है, वहीं hyderabad का दिल्ली के खिलाफ दो सौ उन्नीस रन का। लोवेस्ट टोटल दिल्ली का hyderabad के खिलाफ अस्सी रन का रहा है, वहीं hyderabad का दिल्ली के खिलाफ एक सौ सोलह रन का। सबसे ज्यादा रन की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि delhi capitals की तरफ से hyderabad के खिलाफ सबसे ज्यादा रन ऋषभ पंत ने बनाए हैं जो कि चार सौ बानवे रन है। वहीं hyderabad की तरफ से delhi capitals के खिलाफ केन विलियमसन ने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं जो कि चार सौ तिरानवे रन है। अगेन केन विलियमसन इस टीम का हिस्सा नहीं है, इसलिए आपके कोई काम के नहीं है। वहीं delhi capitals की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट कगिसो रबाडा ने चटकाए हैं, चौदह विकेट, वह भी टीम का हिस्सा नहीं है, ये भी कोई मायने नहीं रखता। hyderabad की तरफ से दिल्ली के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट चटकाए हैं भुवनेश्वर कुमार ने, इसे आप कंसीडर कर सकते हैं, इस खिलाड़ी ने सत्रह विकेट चटकाए हैं। तो ये रही दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में, चूंकि कई आंकड़े पुराने हो चुके हैं, ऐसे में चलिए दोनों टीमों के रिसेंट मैचों के प्रदर्शन के बारे में जान लेते हैं। IPL 2024 में delhi capitals के स्टैट्स के बारे में बात की जाए तो आपको बता दें कि delhi capitals ने अब तक सात मुकाबले इस सीजन खेले हैं, जिसमें तीन में जीत, चार में हार मिली है। Top run scorer Rishabh Pant रहे हैं जो कि अब तक इस टीम के लिए दो सौ दस रन बनाए हैं। Top wicket taker Khaleel Ahmed रहे हैं जो कि अब तक दस विकेट चटकाए हैं। हाईएस्ट स्कोर दो सौ पांच रन का रहा है इस टीम का इस सीजन आठ विकेट के नुकसान पर, जो कि मुंबई इंडियंस के खिलाफ आया था। वहीं लोवेस्ट स्कोर इस टीम का बानवे रन का रहा है, चार विकेट के नुकसान पर, जो कि gujarat titans के खिलाफ आया था। यह मुकाबला जीत गई थी, चेज करते हुए बानवे रन बनाए थे। सनराइजर्स hyderabad का IPL 2024 का स्टैट्स अगर देख ले तो आपको बता दें कि अब तक इस टीम ने छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें चार में जीत, दो में हार मिली है। Top run scorer Heinrich Klaasen रहे हैं जो कि दो सौ तिरपन रन बनाए हैं। Top wicket taker Pat Cummins रहे हैं जो कि नौ विकेट चटकाए हैं। हाईएस्ट स्कोर इस टीम का इस सीजन दो सौ रन का रहा है, जो कि आईपीएल के इतिहास में अब तक का सबसे ज्यादा है। तीन विकेट के नुकसान पर आरसीबी के खिलाफ आया था। वहीं लोवेस्ट स्कोर एक सौ बासठ रन का रहा है आठ विकेट के नुकसान पर, जो कि gujarat titans के खिलाफ आया था। तो आप स्कोर्स के हिसाब से देख सकते हैं कि यह टीम कहाँ स्टैंड करती है। खैर दोनों ही टीम अच्छी है, आने वाले मैचों में पता चलेगा कि आखिर में क्या होने वाला है। लेकिन अगर आप ये हिसाब से टीम बनाएं तो आप बनाएं, आप कोशिश करें कि आप सनराइजर्स hyderabad के ज़्यादा खिलाड़ियों को लें, क्योंकि उनका पलड़ा थोड़ा भारी है जिस तरह से उनका प्रदर्शन रहा है और खिलाड़ियों के रिसेंट फॉर्म्स के हिसाब से भी hyderabad यह टीम जीतते हुए ज़्यादा चांसेस है और फेवरेबल है कि यह टीम जीत सकती है। ऐसे में आप टीम उसी हिसाब से बनाएंगे, hyderabad के खिलाड़ियों को ज़्यादा लेंगे। तो दोस्तों ये रही हमारी आज की वीडियो, मिलते हैं कल एक फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।